हेलो लवली बडीज तो वेलकम बैक ये इस ड्रामे की उर्दू हिंदी एक्सप्लेनेशन का फिफ्थ पार्ट है। योरा जाकर माता को बताती है, नारा चुड़ैल उसकी बेटी सोलरी को सिक्स ईयर की एज में अब्रॉड भेजने की तैयारी पकड़ चुकी है। वो इसके लिए बहुत वरीड है, वो बहुत छोटी है और उसको बताती है, उसके पास कहीं और जाने की जगह नहीं थी तो माता के पास चली आई। माता इसको तसल्ली देता है कि जल्द वो इन दोनों की पोजीशंस पाने में सक्सेसफुल हो जाएगा, वो चिंता मत करे। और योरा के लिए अंदर कॉफ़ी लेने के लिए चला जाता है। पर इधर असल में ये सब योरा की गेम का हिस्सा था। वो माते पर चाल चलने आई थी। बाहर निकलकर अपना मेकअप साफ़ करते हुए कहती है, चल भाई माते तुझे मैंने किक मार दी, अब देखती हूँ आगे तो क्या क्या करता है। इधर बोतोंग मातई और योरा की क्लोजनेस याद करके ड्रिंक पर ड्रिंक चढ़ाते हुए खुद को बोलती है, नहीं, इनके बीच ऐसा वैसा कुछ नहीं होगा, दोनों ज़रूर सिर्फ़ फ्रेंड्स ही होंगे। तभी इसकी मॉम इसके पास आकर इसको ठोक कर बोलती है, वो उसकी जॉब और शादी को लेकर बहुत वरीड है और आजकल उसकी मोम का बिज़नेस भी अच्छे से नहीं चल रहा है तो बोतोंग क्यों नहीं एक अच्छी सी जॉब खोज लेती है। बोतोंग अपनी मोम की ठोकने की वजह से काफ़ी ज़्यादा गुस्से में थी और ऊपर से टल्ली हुई बैठी थी। सो मोम से जान छुड़ाने के लिए झूठ बोल देती है, इसको एक कंपनी में जॉब मिल गई है और रहने की जगह भी, जिसको सुनकर इसकी मोम तो बहुत ज़्यादा हैप्पी हो जाती है। और जब मॉर्निंग में इसकी मोम सबसे पहले इसको उठाकर याद दिलाती है, उसने काम पर नहीं जाना है क्या? जल्दी से सामान पैक करके वो यहाँ से चली जाए। तभी बोरा को रात की बातें याद आती है कि कैसे वो टल्ली हुई हुई थी और उसने मोम को क्या क्या बोल दिया था। तो उसे समझ नहीं आता कि अब क्या करे तो बोल देती है हाँ मॉम, मेरी जॉब हो चुकी है, मुझे आज जाना है। और उसकी मॉम भी सुनकर वहाँ से चली जाती है। तो वो पीछे से डेविड को कॉल करके बताती है, उसकी बात मान गई है, अब उसके साथ उसके घर पर रेंट पे करके रहने के लिए रेडी है। वो भी सुनकर बहुत हैप्पी हो जाता है कि वो तो चाहता ही यही था। डेविड फिर बोतोंग को लेने के लिए उसके घर पर आता है, मगर उसे भूख लगी थी तो सबसे पहले वहाँ आकर खाना खाता है। बोतोंग की मॉम और उसका भाई दोनों डेविड को बोतोंग का बॉयफ्रेंड समझ रहे थे, जिस पर बोतोंग अपने भाई को ठोक कर चुप करवा रही थी। फिर इसकी मॉम पूछती है कि क्या वो दोनों एक साथ एक कंपनी में काम करने वाले हैं क्या? तो बोतोंग इशारों से डेविड को झूठ बोलने के लिए बोलती है। फिर डेविड भी उसके इशारों पर चलते हुए उनकी मॉम को झूठ लगाता है कि हाँ वो दोनों इकट्ठे काम करने वाले हैं और बोतोंग को घर भी मिल चुका है और बोतोंग को रहने के लिए जगह भी मिल चुकी है। फिर डेविड बोतोंग को अपने साथ घर पर लाता है, इसको इसका लिविंग एरिया दिखाता है जहाँ वो रहने वाली थी। इससे वो जगह बहुत बहुत ज़्यादा पसंद आ जाती है। अब वो दोनों मिलकर सॉक्स को बेचने के काम को फिनिश करने तक यहीं पर रहने वाले थे। विद माते की परमिशन के बिकॉज़ ऑनर तो वही था ना। इधर इलेक्ट्रिक फेरी सचमुच में माते को चाहने लगी थी। वो चाहती थी माते जो भी पाना चाहता है उसे वो सब कुछ मिले और कोई भी इसके समेत उसके रास्ते में ना आए तो फौरन से डिसाइड करके नारा को कॉल करके इसका ऑर्डर मानने से इनकार कर देती है कि अब मजीद उसकी कोई भी बात नहीं मानेगी और उसकी बात मानकर मातई के साथ कोई खेल नहीं खेलेगी। नारा जो मर्जी करती रहे, इसे जितना डराती धमकाती रहे, इसके पेरेंट्स के साथ जो करना है करती रहे, मगर अब वो बाज नहीं आएगी। मातई मॉल में बोतोंग के पास आता है जो कि अपना सेल पास न होने की वजह से उसकी कॉल पिक नहीं कर रही थी। तभी डेविड पीछे से आकर इसे सेल देता है कि वो इसे उसके बेड पर छोड़ आई थी। मातई शॉक्ड सा होकर इनसे पूछता है, मुझे लगा तुम दोनों सिर्फ एक दूसरे को जानते हो, मगर मामला इतना आगे जा चुका है कि एक दूसरे के साथ बेड पर रात भी गुजारी है और इकट्ठे एक ही घर से यहाँ पर भी आए हो और इस सब के बारे में सबके सामने ढंढोरा भी पीटते हो। क्या तुम दोनों गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड हो जो एक साथ एक ही रूम एक ही बिस्तर शेयर करके इकट्ठे एक ही घर से निकले हो? वो तुम आगे से बोलती है, हाँ ये सच है, वो तो रात को इकट्ठे ही थे और इकट्ठे ही मॉर्निंग में यहाँ पर आए हैं। जिसको सुनकर मातई की आंखें और फटी की फटी रह जाती हैं। पर फिर डेविड के बोलने पर तीनों मिलकर सॉक्स को लेकर डिस्कस करने लगते हैं कि वो इनको कैसे बेचने वाले हैं और क्या-क्या करने वाले हैं। फिर मातई डेविड को बोलता है वो एमडी यानी कि यहाँ मॉल के चीफ से उसे मिलवाने का कोई रास्ता निकाले, वो इसे सॉक्स बेचने के लिए राजी करना चाहता है। डेविड उसकी हेल्प करने के लिए मान जाता है। बोतोंग अकेले में जाकर मातई को बताती है कि रोज रोज बुसान से सियोल आना डिफिकल्ट था और फिर सोना में उसकी चीजें चोरी होने के बाद से वो डेविड के साथ रेंट पे करके रह रही है। मगर मातई इसको बोलता है अगर वो चीफ से बात करके इनको इम्प्रेस करने में सक्सेसफुल हो गया तो बुतोंग को इस अनजान बेड आदमी के साथ अकेला रहने की कोई जरूरत नहीं है। इसे बुतोंग के लिए डेविड पर जरा भी भरोसा नहीं है। मातई को इलेक्ट्रिक फेरी की कॉल आ जाती है तो वो अधूरी बात छोड़कर वहाँ से चला जाता है और इसके जाने के बाद बोतोंग पीछे से शर्माती है। मातई हो ना हो इसके लिए फीलिंग्स तो जरूर रखता है, तभी तो उसके लिए वरीड रहता है और डेविड से jealous भी होता है। मातई इलेक्ट्रिक फेरी के साथ बाहर जाता है जहां वो इसको बताती है लोगों को इम्प्रेस करने के लिए, इनको समझने के लिए सबसे पहले मातई को हर इंसान के साथ जुड़ा एक बटन खोजना होगा जिसको प्रेस करते ही वो अगले के माइंड में पहुंच जाते हैं और उनकी सभी बातें जान पाते हैं। वो ये बात सुनकर घर वापस जाकर इस बटन के बारे में सोचता रहता है, वो क्या हो सकता है, इलेक्ट्रिक फेरी किस बटन की बात कर रही थी, मगर बात कुछ खास क्या आम भी उसके पल्ले नहीं पड़ती है। पर फिर साथ साथ में इसको बुतों की फिक्र होने लगती है, क्या वो अभी भी डेविड के साथ होगी। उसे कॉल करके पूछना तो चाहता है मगर कॉल करता नहीं है कि वो कहीं ये फ्री में ना समझे कि उसे इम्पोर्टेंस दे रहा है, तो अपने दिल पर भारी पत्थर रखकर उसे कॉल नहीं करता है। इधर बोतोंग और डेविड इकट्ठे बैठे खाना एंजॉय करने के साथ साथ मातई को ही डिस्कस कर रहे होते हैं। डेविड को ये फिक्र थी कि वो मातई को बोल तो चुका है पर वो चीफ को उससे कैसे मिलवाएगा क्योंकि वो तो किसी से भी नहीं मिलता है। पर फिर इनको लगता है कि मातई को उस जगह का बताना चाहिए जहाँ चीफ वीक में एक बार जाता है और दोनों कोइंसिडेंटली वहाँ पर मिल लेंगे और आगे माताई जाने और इसका काम वही आगे संभालता फिरेगा। वो मॉर्निंग में जब माताई को कॉल करती है, वो सबसे पहले इससे पूछता है, क्या बुतोंग अभी भी डेविड के घर पर है? वो उसको छोड़कर नहीं गई है? और अगर नहीं गई है तो फिर वो उसकी मोम को शिकायत लगाएगा, सब सच सच बता देगा कि वो छड़े लौंडे के साथ अकेली रह रही है। पर वो चीख कर इसको रोकती है, वो ऐसा वैसा कुछ नहीं करेगा क्योंकि वो अपनी मोम को बहुत बड़े वाला झूठ लगा कर आई है और उसके पास इस जगह के अलावा और कोई जगह नहीं है। फिर तभी वो इससे मिलने के लिए बुलाती है, मगर वो इनकार कर देता है कि इसे किसी और से मिलने के लिए जाना है। पर असल में वो इलेक्ट्रिक फेरी से मिलने के लिए एक कैफे में जाता है। वहाँ जाकर इसको बताता है उसने बहुत खोजा मगर इसे तो इस बटन का पता नहीं चला है। इलेक्ट्रिक फेरी इसको वहाँ पर बैठे बहुत सारे लोगों को दिखाते हुए बोलती है, हर इंसान के खुफिया बटन जरूर होता है, देखो कोई अकेला है तो इसका बटन लोनलीनेस है, किसी को किसी चीज का डर है तो इसका बटन फेयर हुआ, और किसी को अपनी दौलत का गर्व है। ये सब के सब पॉइंट्स इन सब के खुफिया बटन ही तो हैं। इन बटन्स को जानकर इनकी साइकी को रियलाइज करके हम प्रेस करते हैं और इनके माइंड के बारे में जान पाते हैं, जिसमें इनके फेस एक्सप्रेशन और बॉडी लैंग्वेज बहुत ही ज्यादा इम्पोर्टेंट रोल प्ले करते हैं। माते के भेजे में सब बातें आहिस्ता आहिस्ता बैठ रही थी। वो सब लोगों को गौर गौर से देखने लगता है और समझने लगता है, पर तभी वहाँ पर बुतोंग आ जाती है और इसको चीख कर बोलती है, ओपा मैं तुम्हारी सॉक्स को बेचने के लिए खुआर हुई जा रही हूँ, तुम यहाँ इस अजीब लेडी के साथ बैठे रंगरुलियां मना रहे हो। वो इसको चुप रहने को बोलता है कि मुझे एम्बेरस मत करो सबके सामने, और इसको पूछता है तुमने मेरे साथ कोई जीपीएस तो फिट नहीं कर रखा है क्या जो यहाँ पर मेरे पीछे पहुँच गई हो। इसको गुस्से में बोलती है वो यहाँ सॉक्स सेल करते हुए गुजर रही थी। फिर इलेक्ट्रिक फेरी इनको छोड़कर चली जाती है कि दोनों बातें करें। वो तुम माते को पकड़कर चुपके से बिठा देती है और उसको बताने आई थी कि चीफ आज घर से बाहर निकला हुआ है और माताई को इससे मिलने के लिए किस जगह जाना होगा। माताई इस चीफ से मिलने के लिए मैनिक्योर वाली जगह पर पहुंच जाता है और बेसब्री से चीफ के आने का वेट करने लगता है। तभी वो इसे वहाँ पर शर्माता लजाता आते दिखता है। वो भी यहाँ पर कुछ कुछ समय के बाद मैनिक्योर करवाने के लिए आता रहता है। माती दूर बैठा इसकी बातें सुनकर इसको एनालाइज करता है और फिर बेचारे को ऐसे लगता है जैसे ये चीफ साला तो गे है। बेचारे को थोड़ी सी अपनी इज्जत की फिक्र तो होने लगती है, मगर काम निकलवाने के लिए तो वो गधे को भी बाप बना लेता था, तो इज्जत की क्या परवाह थी। तो चीफ के पास जाकर जो हरकतें करता है वो चीफ उसके कान में गुस्से से बोलता है, अबे साले यहाँ नहीं बल्कि तू आयतवन में जा, जहाँ तुझे तेरे जैसे और कमीने मिल जाएंगे, मगर मैं इनमें से नहीं हूँ। और फिर सबके सामने इसको बोलता है वो आस पास देखो, मैं सिर्फ और सिर्फ गर्ल्स को लाइक करता हूँ। और इसको मीठी मीठी धमकी लगाकर बोलता है तुम्हें आयतवन जाने की बस का पता बताऊं, मतलब कैसे वहाँ से पतली गली से निकल जाने का बोल रहा था। इस बेचारे का प्लान फेल हो चुका था, मतलब वो अच्छे से बटन को नहीं पहचान पाया था, उसने गलत गेस किया था, चीफ गे नहीं था।
जब अनसक्सेसफुल होकर वरीड होकर घर जाता है, तभी इसका फ्रेंड सियोगजन वहाँ पर आया हुआ था, जिसके पास रहने की जगह नहीं थी। सुनकर तो इसे पकड़कर सीधा डेविड और बोतोंग के पास ले जाता है। बोतोंग को बोलता है वो इनके लिए सॉक्स बेचने के लिए हेल्पर लेकर आया है। असल में तो वो डेविड का घर देखना चाहता था कि बोतोंग कहाँ कैसे रह रही है। दोनों इससे पूछते हैं क्या वो चीफ से मिला था आज। फिर डेविड उसे बताता है चीफ आज वैसे बहुत गुस्से में था, बता रहा था कि नेल शॉप पर किसी लड़के ने उसके हाथ पर लोशन लगाने की कोशिश की थी। वो सब सुनकर चुप रहता है, चोर की दाढ़ी में तिनका जो था। फिर सियोंग को जबरदस्ती इन दोनों के सर पर थोप कर मतलब वहाँ पर रहने के लिए छोड़कर चला जाता है। वो चाहता था कि बोतोंग की खबरें इसे मिलती रहे, वो अकेली डेविड के साथ ना रहे। इन सबसे मिलने के बाद दोबारा इलेक्ट्रिक फेरी के चरणों में बटन के बारे में मजीद सीखने के लिए चला जाता है और इससे पूछता है क्या वो इसके बटन को जानती है। वो बोलती है हाँ, वो इसके बटन को बहुत अच्छे से जानती है और वो ये भी जानती है अगर उसने इसके बटन को दबाया तो माता इसे आज किस जरूर करेगा। फिर वो इसके सामने एक कीजोंग नामी गर्ल को कॉल मिलाती है। माता सोचता है इसके कॉल मिलाने से तो मैं किस करने से रहा, मैंने सेल फोन के बटन का थोड़ी ना पूछा था, मैंने पूछा था कि तुम मेरे बारे में क्या जानती हो। मगर इधर इलेक्ट्रिक फेरी कॉल एंड करने के बाद इसको बताती है अभी उसने जिससे कॉल मिलाई थी पता है वो होम शॉपिंग मॉल के चीफ की बेस्ट फ्रेंड किम जोंग है, कंट्री की नंबर वन फाइनेंशियल कंसल्टेंट। इसके इतने ज्यादा लिंक्स हैं कि माता की सोच है और इसको बताती है कि किम जोंग की बात से चीफ तो क्या एमजी शॉपिंग मॉल का चेयरमैन भी इनकार न कर पाए, तो वो तुम्हारी सॉक्स बेचने में तुम्हारी हेल्प करेगी। जिसे सुनकर माते बहुत हैप्पी हो जाता है कि सचमुच में तुमने तो सही वाला बटन प्रेस किया है, इस पर तुम्हें किस करना तो बनता है, मगर सोच रहा हूँ कि कहीं फेरी को किस करने से गॉड जेलस न हो जाए। वो बोलती है इसे परमिशन है किस करने के लिए, क्लोज होता है मगर उसको किस करता नहीं है। और दोनों एक दूसरे को देखते हुए मुस्कुराते हैं और माता ही वहाँ से चला जाता है। इधर इलेक्ट्रिक फेरी फिर ताज़ा रिपोर्ट देने के लिए योरा के पास जाती है। दोनों मिलकर माते को किम जोंग की डायरेक्शन में लगाने को डिस्कस करने लगती हैं क्योंकि ये इन दोनों का प्लान था। माते फिर योरा से मिलने कैफे जाता है जहां इससे इस नियो किम जोंग नामी वुमेन के बारे में पूछता है कि वो कैसी है, मुझे कहीं अब इस थर्ड लेडी को भी सीड्यूस तो नहीं करना है क्या। योरा हंसते हुए बोलती है तुमने बिल्कुल ठीक समझा है, जैकी से तुमने दौलत की वैल्यू के बारे में सीखा था और इलेक्ट्रिक फेरी से तुमने लोगों के माइंड को रीड करना सीखा, तो अब किम जोंग से लोगों से कनेक्शन कैसे बनाए जाते हैं तुम ये सीखोगे। इधर माते बोतोंग के पास जाकर इसको किम जोंग के बारे में बताता है। फिर इसे सॉक्स का बंडल देकर अच्छे से जाकर किम जोंग को इम्प्रेस करने के लिए जाने के लिए भेजता है। वो सॉक्स लेकर एमजी होम शॉपिंग मॉल में चली जाती है। सामने किम जोंग को देखकर सॉक्स को इंट्रोड्यूस करवाने लगती है, मगर तभी किम जोंग की सिक्योरिटी इसे रोकने लगती है। मगर तभी किम जोंग को इलेक्ट्रिक फेरी की बात याद आती है जब उसने माते के सामने बैठ।
बैठकर उसको कॉल की थी और सॉक्स के बारे में बात की थी। तो बोतोंग को कॉन्फ्रेंस रूम में मीटिंग के लिए बुलाती है। बोतोंग अंदर जाकर किम जोंग को अपनी बातों से इम्प्रेस करने में बहुत ही ज्यादा सक्सेसफुल हो जाती है और वो इनकी हेल्प करने के लिए मान जाती है। बोतोंग हैप्पी हैप्पी होकर घर लौट जाती है, जहां पर डेविड इसको कॉल करके बताता है इनकी कंपनी को सब कॉन्ट्रैक्टर के तौर पर रजिस्टर करवाने में सक्सेसफुल हो गया है। मतलब कि अब से वो लोग अपनी प्रोडक्ट्स को लेकर अब टीवी पर कमर्शियल भी कर सकते हैं। अगले रोज वो सब के सब रेडी होकर अपना सामान मीन के सॉक्स लेकर ब्रॉडकास्ट की शूटिंग के लिए जाते हैं, जहां पर ब्रॉडकास्ट में इनकी सॉक्स की प्रमोशन की जाती है। लोगों को लाइव शो में सॉक्स को क्लीनिंग ग्लव्स का बताया जाता है। थोड़ी देर ही बाद वो देखते हैं इनको तो धड़ाधड़ ऑर्डर्स मिलने लगते हैं। लोग सॉक्स खरीद रहे थे। वो तो देखकर रोने लगती है। माता इससे वजह पूछता है तो बोलती है वो माता के लिए बहुत ज्यादा फिक्रमंद थी कि अगर वो लोग सॉक्स को ना बेच सके तो उप्पा का क्या होगा। वो इसे अपने लिए परेशान होते देखकर उसके दिल में उसके लिए कुछ कुछ फीलिंग्स होती हैं तो उसे चेरिश करता है और उसे प्रॉमिस करता है अगर आज ब्रॉडकास्ट के एंड होने तक उन्होंने ऑर्डर्स पूरे कर लिए तो वो बोतोंग को अपनी टेन फोटोज क्लिक करने देगा। वो सुनकर हैप्पी हो जाती है। फिर शो के खत्म होने तक वो अपने ऑर्डर्स को पूरा कर लेते हैं। माता ने पहली बार अपनी मेहनत की कमाई, अपने पैसे का मजा चखा था। इसे बहुत ही अच्छा फील हो रहा था और उसे बहुत अच्छे से पता था ये सब का सब सिर्फ और सिर्फ बोतोंग की वजह से हुआ है, उसकी हेल्प करने की वजह से और उसके हार्ड वर्क की वजह से पॉसिबल हुआ है। तो बोलता है वो बोतोंग से किया गया प्रॉमिस पूरा करेगा। बोतोंग को अपनी फोटोज क्लिक करने का बोलने के लिए जाता है। वो डेविड को कंग्रेचुलेट कर रही थी, डेविड उसे कंग्रेचुलेट कर रहा था। इन दोनों का एक साथ हैप्पी देखकर वो दूर रुक जाता है। उसे मन में बुरा बुरा फील हो रहा था और फिर मन में सोचता है क्या डेविड का बटन बोतोंग है, मतलब डेविड बोतोंग को लव करता है क्या। डेविड से वो बहुत ज्यादा jealous हुआ करता था। सो फिर इन दोनों के बारे में सोचते हुए यहीं पर फिफ्थ एपिसोड का एंड हो जाता है। तो बहुत जल्द सिक्स एपिसोड के साथ मिलेंगे।